नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080 आज कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि और दिन बुधवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 1 नवंबर सन 2023 आज यानी 1 नवंबर को करवा चौथ का व्रत किया जाएगा। साथ ही संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत भी किया जाएगा। हरियाणा वासियों के लिए किसी त्योहार से कम नहीं है आज का दिन, यानी 1 नवंबर 1966 को हरियाणा राज्य की स्थापना हुई थी। हरियाणा राज्य का जन्म पंजाब से हुआ है। 1966 में पंजाब तथा हरियाणा के क्षेत्रों को विभाजित किया गया था, जिसे हरियाणा वासी प्रत्येक वर्ष बड़े ही हर्षोल्लास के साथ 1 नवंबर को हरियाणा दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इस अवसर पर आप सभी को CWB Hindi News की तरफ से सभी हरियाणा वासियों की हरियाणा दिवस अवसर पर बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज यानी 1 नवंबर को और एक खास दिन है। आज सुहागिनों का सबसे खास पर्व करवा चौथ का हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि के दिन मनाया जाता है। अब की बार करवा चौथ का व्रत 1 नवंबर यानी आज रखा जाएगा और चंद्रमा 1 नवंबर को रात्रि आठ बजकर दस मिनट पर उदय होगा। आइए सबसे पहले बढ़ते हैं दिन भर की सुर्खियों की तरफ। अमृतसर से दिल्ली तक एयर पॉल्यूशन, पंजाब में बठिंडा, हरियाणा का बहादुरगढ़ देश के सबसे प्रदूषित शहर। गोपाल कांडा के दफ्तर कैसीनो पर ईडी की रेड, गोवा और सिलीगुड़ी में कई स्थानों पर छापेमारी, हरियाणा की सिरसा सीट से हैं विधायक। पुलिस भर्ती परीक्षा के संशोधित नियमों को मिली मंजूरी, परीक्षा में 20 सवाल होंगे हरियाणा से संबंधित। सीबीएसई बोर्ड ने जारी किया जरूरी नोटिस, परीक्षा देने वाले स्टूडेंट्स के लिए जरूरी खबर, बताएंगे पूरी अपडेट। शेड्यूल जारी होने के बाद अटके 50,000 अध्यापकों के तबादले, आज टूटी और बड़ी मुश्किलें, बताएंगे पूरी खबर। हरियाणा से चलेंगी लंबी दूरी की दो स्पेशल ट्रेनें, त्योहारों को देख रेलवे ने लिया बड़ा फैसला, रेवाड़ी के रास्ते दौड़ेंगी दोनों साप्ताहिक ट्रेनें। हरियाणा के जींद में जेजेपी को लगा बड़ा झटका, पार्टी के लीगल सेल के प्रदेश प्रभारी और पूर्व विधायक सूरजभान ने अपने पद से दिया इस्तीफा। महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण को लेकर पुणे मुंबई हाईवे जाम, 8 जिलों में हिंसक प्रदर्शन जारी, आंदोलन के नेता मनोज जारंगे ने आंदोलन देश भर में फैलने की दी चेतावनी। एप्पल के नए मैकबुक और आईमैक लॉन्च, नई एम थ्री चिप वाले 14 इंच मैकबुक प्रो की शुरुआती कीमत एक लाख उनहत्तर हजार रुपए। चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद में आई विभिन्न पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी अपडेट। यमुनानगर में सबसे पहले चली शुगर मिल, 175 लाख क्विंटल गन्ना पेराई का है लक्ष्य। हिसार जिले के लिए बड़ी खुशखबरी, एयरपोर्ट के पास हाईवे पर बनेंगे इंटरस्टेट बस स्टैंड और मल्टी लेवल अस्पताल। Jio phone Prima 4G smart feature phone launch हुआ, 23 लैंग्वेज सपोर्ट के साथ व्हाट्सएप और यूट्यूब भी चला सकेंगे यूजर्स। और पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप 2023 में बांग्लादेश को 7 विकेट से हराया, 205 रन 32.3 ओवर में चेज किए, बांग्लादेश बाहर। और अब खबरें विस्तार से।
अक्टूबर का महीना खत्म हो चुका है, लेकिन अभी तक दिन के तापमान में कमी नहीं आई है। अक्टूबर माह के मध्य में मौसम ठंडा जरूर बना था, परंतु नवंबर महीने की शुरुआत में गर्मी पड़ रही है। मौसम के गर्म मिजाज ने किसानों की चिंता बढ़ाई हुई है। नवंबर के पहले सप्ताह में हल्की बूंदाबांदी के साथ दिन के तापमान में कमी आने की संभावना है। सरसों की अगेती फसल को बढ़ते तापमान से नुकसान की आशंका बनी हुई है। चार दिन से तापमान बत्तीस डिग्री सेल्सियस के आसपास बना हुआ है। दिन के समय तेज धूप के कारण लोगों को एक बार फिर से कूलर और एसी का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। रात के तापमान में कमी से लोगों को जरूर कुछ राहत मिली हुई है। सप्ताह के अंत में शुक्रवार को आसमान में बादल छाने के बाद हल्की बरसात या बूंदाबांदी होने की संभावना जताई जा रही है, जिसके बाद दिन के तापमान में कमी आने की संभावना है। कृषि विशेषज्ञों के अनुसार माने तो अगर मौसम का मिजाज जल्द ठंडा नहीं हुआ तो गेहूं की बिजाई भी समय से शुरू नहीं हो पाएगी, तो वहीं किसानों के लिए अगेती फसल यानी सरसों की फसल को बचा पाना भी मुश्किल हो जाएगा। चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी जींद द्वारा अनेक पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएंगी। जो भी इन पदों पर आवेदन भेजने के इच्छुक हैं वे आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि सात नवंबर दो हजार तेईस रखी गई है। हार्ड कॉपी जमा करवाने की तारीख इक्कीस नवंबर दो हजार तेईस है। आयु सीमा की बात करें तो अठारह वर्ष न्यूनतम आयु रखी गई है। अधिकतम आयु सीमा के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। एसोसिएट प्रोफेसर के छह पद तो वहीं असिस्टेंट प्रोफेसर के तैंतीस पदों पर यह भर्तियां की जाएंगी। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। उम्मीदवारों से एक और विनम्र निवेदन है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन जरूर देख लें। हरियाणा में ट्रांसफर की बाट जो रही टीचर्स की उम्मीदों को फिर से एक झटका लगा है। शेड्यूल जारी होने के बावजूद भी करीब पचास हजार टीचरों के ट्रांसफर अटक गए हैं। इस पूरे घटनाक्रम में सबसे खास बात यह है कि शिक्षा विभाग के अधिकारियों के पास ट्रांसफर ड्राइव अटकने का कोई विशेष कारण नहीं बताया जा रहा है। वहीं लंबे समय के बाद ट्रांसफर को लेकर जगी उम्मीदों के टूटने से टीचरों पर मुश्किलों का पहाड़ खड़ा हो गया है, क्योंकि बड़ी संख्या में जेबीटी शिक्षकों ने स्थायी जिले अलॉट होने के बाद पुराने जिलों से अपने किराए के मकान छोड़ दिए हैं या फिर अपने खुद के मकान बेचकर अपने मूल जिले में ले लिए हैं। बता दें कि शिक्षा विभाग की ओर से जेबीटी के इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसफर को लेकर शेड्यूल जारी किया गया था। इसके तहत दो हज़ार चार, दो हज़ार आठ और दो हज़ार ग्यारह के जेबीटी के इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसफर हुए थे। इसके बाद दो हज़ार सत्रह बैच के जेबीटी को स्थायी जिले देने के लिए आवंटन किया गया। वहीं सत्ताईस अक्टूबर से सभी वर्ग के शिक्षकों के लिए ऑनलाइन ट्रांसफर प्रक्रिया को लेकर ड्राइव शुरू होनी थी। इनमें पीजीटी, सीएनवी, जेबीटी, हेडमास्टर और प्रिंसिपल के ट्रांसफर होने हैं। इनकी कुल संख्या का आंकड़ा पचास हजार के आसपास है। इस मामले को लेकर शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर भी कोई टिप्पणी करने से गुरेज कर रहे हैं। विभागीय सूत्रों का मानना है कि इतनी बड़ी संख्या में टीचरों के ट्रांसफर बीच में रोकने की वजह साल दो हज़ार चौबीस का चुनावी साल हो सकता है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। बोर्ड ने कक्षा दसवीं और बारहवीं के लिए सब्जेक्ट वाइज मार्क्स ब्रेकअप जारी कर दिया है। नोटिस के अनुसार बात करें तो प्रैक्टिकल परीक्षाएं एक जनवरी दो हज़ार चौबीस और थ्योरी परीक्षाएं पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस से आयोजित होंगी। इस बार बोर्ड परीक्षा में शामिल होने जा रहे स्टूडेंट्स को मार्क्स ब्रेकअप जरूर चेक कर लेना चाहिए। स्टूडेंट्स सीबीएसई बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट C B S E dot G O V dot in के माध्यम से दसवीं व बारहवीं का subject wise marks breakup check कर सकते हैं और जल्द ही डेट शीट भी जारी की जाएगी। हालांकि अभी इस संबंध में कोई आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है। नोटिस में कहा गया है कि कक्षा दसवीं और बारहवीं के प्रत्येक विषय के अधिकतम अंक सौ है, जो कि थ्योरी, प्रैक्टिकल, प्रोजेक्ट और आंतरिक मूल्यांकन में विभाजित होंगे। हरियाणा को त्योहारी सीजन में दो स्पेशल ट्रेनों की सौगात मिली है। दीपावली और छठ पूजा के चलते यात्रियों की संख्या में इजाफा होने पर रेलवे की तरफ से इंदौर भिवानी इंदौर और वलसाड़ भिवानी वलसाड़ साप्ताहिक ट्रेन चलाई जाएगी, ताकि त्योहार पर घर जाने वाले यात्रियों को किसी भी तरह की परेशानी न हो। ये दोनों ट्रेनें रेवाड़ी जंक्शन के रास्ते चलेंगी। गाड़ी संख्या जीरो तिरानवे पच्चीस इंदौर साप्ताहिक स्पेशल रेल सेवा तीन नवंबर से उनतीस दिसंबर तक इंदौर से प्रत्येक शुक्रवार को रवाना होकर भिवानी पहुंचेगी। इसी प्रकार गाड़ी संख्या जीरो तिरानवे छब्बीस भिवानी इंदौर साप्ताहिक स्पेशल रेल सेवा चार नवंबर से तीस नवंबर तक भिवानी से प्रत्येक शनिवार को रवाना होकर इंदौर पहुंचेगी। इस ट्रेन का फतेहाबाद, चंद्रावतीगंज, बड़नगर, रतलाम, मंदसौर, नीमच, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, विजयनगर, अजमेर, किशनगढ़, फुलेरा, जयपुर, गांधीनगर, जयपुर, दौसा, बांदीकुई, अलवर, रेवाड़ी, कोसली व चरखी दादरी स्टेशनों पर ठहराव होगा। वहीं गाड़ी संख्या जीरो नब्बे जीरो सात Valsad Bhiwani superfast special rail सेवा दो नवंबर से अट्ठाईस दिसंबर तक वलसाड़ से प्रत्येक गुरुवार को रवाना होकर भिवानी पहुंचेगी। इसी प्रकार गाड़ी संख्या जीरो नब्बे जीरो आठ Bhiwani Valsad superfast special rail सेवा तीन नवंबर से उनतीस दिसंबर तक भिवानी से प्रत्येक शुक्रवार को रवाना होकर वलसाड़ पहुंचेगी। यह रेल सेवा मार्ग में सूरत, वडोदरा, रतलाम, मंदसौर, नीमच, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, विजयनगर, अजमेर, किशनगढ़, फुलेरा, जयपुर, गांधीधाम, जयपुर, दौसा, बांदीकुई, अलवर, रेवाड़ी, कोसली व चरखी दादरी स्टेशनों पर ठहराव करेगी। हरियाणा में होने वाली कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर यानी एसआई भर्ती एग्जाम में अब हरियाणा से जुड़े बीस सवाल पूछे जाएंगे। इससे जुड़े गृह मंत्री अनिल विज के प्रस्ताव पर सीएम मनोहर लाल खट्टर ने मुहर लगा दी है। अब कैबिनेट मीटिंग में एग्जाम पैटर्न के संशोधित नियमों को मंजूरी के लिए रखा जाएगा। भर्ती एग्जाम में पूछे जाने वाले सवालों में हरियाणा की इतिहास, संस्कृति और अन्य विषयों से संबंधित प्रश्न होंगे। इससे पहले हरियाणा में शुरू होने वाली कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की भर्ती से जुड़े एग्जाम पैटर्न पर गृह मंत्री अनिल विज ने आपत्ति जताई थी। अनिल विज ने इसके पीछे की वजह हरियाणा के सीईटी पास युवाओं को अधिक से अधिक लाभ मिलना बताया है। पंजाब के अमृतसर से दिल्ली तक एयर पोल्यूशन ने सभी की चिंताओं को बढ़ा दिया है। पराली का धुआं अब धुंध के साथ मिलकर एयर क्वालिटी को बुरी तरह से डैमेज कर रहा है। पंजाब हरियाणा के अधिकतर शहरों का एयर क्वालिटी इंडेक्स यानी एक्यूआई तीन सौ के पार चल रहा है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने भी गंभीरता दिखाते हुए दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, यूपी और राजस्थान को एफिडेविट देने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि उत्तरी राज्य एफिडेविट दे कि प्रदूषण को कम करने के लिए क्या क्या कदम उठाए गए हैं। वहीं हरियाणा का बहादुरगढ़ और दिल्ली का बवाना देश के सबसे प्रदूषित शहरों में चल रहे हैं। वहीं अमृतसर से लेकर दिल्ली तक के अन्य शहरों की बात करें तो कोई भी शहर सांस लेने के लिए सुरक्षित नहीं बचा है। डॉक्टर्स की माने तो दमा के मरीजों के लिए ये हवा जानलेवा है। उन्हें मास्क पहनकर बाहर निकलने की हिदायत दी गई है, जबकि अन्य को भी अपना मुंह ढककर बाहर निकलना चाहिए।
गीतिका शर्मा सुसाइड केस में बरी होने वाले और गीतिका शर्मा की मां अनुराधा शर्मा सुसाइड केस का सामना कर रहे हरियाणा में हलोपा विधायक एवं पूर्व मंत्री गोपाल कांडा की मुश्किलें कम होती दिखाई नहीं दे रही है। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने हरियाणा के बाद अब गोवा और सिलीगुड़ी में कई स्थानों पर छापेमारी की है। यहाँ कांडा के दफ्तर और कैसीनो में देर रात ईडी ने रेड शुरू की थी। गोपाल कांडा का गोवा में बिग डैडी नाम से कैसीनो चलता है। उन्हें गोवा का कैसीनो किंग भी कहा जाता है। हरियाणा में गृह राज्य मंत्री रह चुके विधायक गोपाल कांडा के खिलाफ ईडी आय से अधिक संपत्ति मामले में जांच कर रही है। गोपाल कांडा करोड़पति है। साल 2019 के विधानसभा चुनाव में दाखिल एफिडेविट के मुताबिक बात करें तो कांडा के पास करीब 70 करोड़ रुपए की चल व अचल संपत्ति है। सिरसा में करीब ढाई एकड़ में उन्होंने अपना महल बनवा रखा है, जिसके अंदर हेलीकॉप्टर उतरने तक की सुविधा उपलब्ध है। इस महल की कीमत भी करोड़ों में बताई जा रही है। हरियाणा से बाहर दूसरे राज्यों में ड्यूटी पर जाने वाली महिला पुलिसकर्मियों को बड़ी राहत मिली है। दूसरे राज्यों में पुरुष पुलिसकर्मियों के साथ होने वाली परेशानी को देखते हुए अब अकेले ड्यूटी पर नहीं जाएंगी, उनके साथ एक महिला सहकर्मी की भी ड्यूटी लगाई जाएगी। अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक कानून एवं व्यवस्था आईपीएस ममता सिंह की ओर से इस संबंध में ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं। सभी पुलिसकर्मियों के साथ ही जिलों के एसपी को भी इस ऑर्डर का सख्ती से पालन करने की हिदायत दी गई है। हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने कहा है कि अवैध खनन को रोकने के लिए आठ जिलों में मैपिंग करवाई जाएगी। इसकी शुरुआत यमुनानगर जिले से की जा रही है। इसके अलावा एनफोर्समेंट ब्यूरो की कॉमन एसओपी भी तैयार की जाएगी। अनिल विज ने यह जानकारी हरियाणा राज्य एनफोर्समेंट ब्यूरो के अधिकारियों के साथ एक बैठक में दी है। उन्होंने कहा है कि अवैध खनन को रोकने के लिए मैपिंग का होना जरूरी है। इसके साथ ही वैध खनन करने वाले वाहनों में जीपीएस चिप लगाई जाए ताकि अवैध खनन को रोका जा सके। इसके साथ ही ई रवाना भी जरूरी किया जाए। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि अवैध खनन को रोकने के लिए अधिक से अधिक सख्ती बरती जाए। रोहतक के एसपी हिमांशु गर्ग ने कॉन्फ्रेंस हॉल में क्राइम को लेकर मीटिंग ली। बैठक में एसपी ने जघन्य अपराध, महिला विरुद्ध अपराध, डकैती, लूटपाट आदि के लंबे समय से पेंडिंग चल रहे केसों को जल्द निपटाने को कहा। उन्होंने पुलिस कर्मचारियों को एक हफ्ते का समय दिया है। उन्होंने कहा है कि चोरी, लूट, डकैती, स्नैचिंग, गृह भेदन आदि में आरोपी से रिकवर हुए सामान को अदालत के आदेश से जल्द से जल्द पीड़ित व्यक्ति को दिलवाया जाए, जिससे कि आमजन में पुलिस के प्रति विश्वास बढ़ सके। आगे भी सभी प्रभारी थाना इस बारे में कार्रवाई करें। एसपी ने कहा है कि सभी थानों में लंबित पड़े मामलों को जल्द से जल्द निपटारा करें। लड़ाई झगड़े का कोई भी मामला तीस दिन से ज्यादा लंबित नहीं होना चाहिए। थाना प्रभारी प्रतिदिन थाना में बैठकर आमजन की शिकायत सुने, वहीं शिकायतकर्ता की समस्या का हर संभव निदान किया जाए। अपराध पर लगाम लगाने व अपराधियों के साथ सख्ती से निपटने के आदेश दिए गए। रात्रि के समय प्रभावी रूप से गश्त भी करें। रिलायंस जियो ने इंडियन मोबाइल कांग्रेस 2023 में एक नया feature phone Jio phone Prima 4G launch किया है। जियो फोन प्राइमा 4G की खासियत की बात करें तो इसमें 1800 mAh की बड़ी बैटरी और 23 भाषाओं को सपोर्ट मिलेगा। कंपनी का यह नया फोन 4G connectivity प्रदान करता है और काई ओएस यानी काई ऑपरेटिंग सिस्टम पर चलता है। काई ओएस फायरफॉक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पर बेस्ड एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, जिसे कीपैड और कीबोर्ड वाले फोन के लिए डेवलप किया गया था। यह phone WhatsApp, YouTube, Google Maps और फेसबुक को सपोर्ट करता है। इसके अलावा इस फोन में आपको जियो सिनेमा, जियो टीवी और जियो चैट व एफएम रेडियो जैसे फीचर्स भी मिलेंगे। कंपनी ने इस 4G phone की कीमत पच्चीस सौ निन्यानवे रुपए रखी है। इस फोन को जियो मार्ट की ऑफिशियल साइट से खरीद सकते हैं। हालांकि ये फोन अभी जियो मार्ट की साइट पर लिस्ट नहीं हुआ है।
हरियाणा के 17 जिलों में बनाए गए एक हजार बहत्तर परीक्षा केंद्रों पर 21 और 22 अक्टूबर को ग्रुप डी की सीईटी परीक्षा आयोजित की गई। इस परीक्षा के लिए तेरह लाख चौरासी हजार उम्मीदवारों ने रजिस्ट्रेशन किया था, जबकि आठ लाख इक्यावन हजार उम्मीदवारों ने परीक्षा दी। इस परीक्षा का आयोजन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए और हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी की तरफ से संयुक्त रूप से किया गया है। इस भर्ती परीक्षा के जरिए ग्रुप डी के लगभग तेरह हजार पाँच सौ छत्तीस पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी। परीक्षा संपन्न होने के बाद अब उम्मीदवार परिणाम के इंतजार में है, पर इससे पहले परीक्षा से जुड़ी एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। हरियाणा ग्रुप डी की सीईटी परीक्षा को लीक होने की आशंका जताई गई थी और इस मामले में दिल्ली पुलिस ने दो आरोपियों को भी गिरफ्तार किया है। इसी बीच आयोग की तरफ से दावा किया जा रहा है कि पेपर लीक होने की आशंका बिल्कुल फर्जी है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खत्री का कहना है कि कुछ लोग इस भर्ती को पूरा नहीं होने देना चाहते, इसलिए वह इसमें अड़चने पैदा कर रहे हैं। ऐसे में परीक्षा का परिणाम अपने निश्चित समय पर जारी होगा। परिणाम से पहले परीक्षा की आंसर की जारी की जाएगी, जो कि किसी भी वक्त जारी हो सकती है। एक नवंबर यानी आज से दिल्ली में बी एस फोर श्रेणी की बसों के प्रवेश पर प्रतिबंध के विरोध में परिवहन क्षेत्र के विभिन्न संगठन उतर आए हैं। दिल्ली कॉन्ट्रैक्ट बस एसोसिएशन के महासचिव हरीश सब्रवाल ने कहा है कि पर्यटन बसें एनसीआर परमिट के अंतर्गत नहीं आती हैं। इस संबंध में उन्होंने परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत से बात की है। साथ ही इन संगठनों ने इस संबंध में परिवहन विभाग के आदेश को तुगलकी फरमान भी बताया है। उन्होंने आदेश पर भी सवाल उठाए हैं। Delhi taxi and tourist transport association ने कहा है कि दिल्ली सरकार, दिल्ली परिवहन विभाग और वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग ने प्रदूषण के नाम पर एक नवंबर से हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश से बी एस फोर डीजल बसों के दिल्ली में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है। भारतीय शेयर बाजार में गिरावट देखने को मिली है। सेंसेक्स दो सौ सैंतीस अंक फिसलकर तिरसठ हजार आठ सौ चौहत्तर के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में भी इकसठ अंक की बड़ी गिरावट देखने को मिली और यह उन्नीस हजार उन्यासी के स्तर पर बंद हुआ। फार्मा, बैंकिंग और आईटी शेयरों में बिकवाली देखने को मिली। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए उनतीस पैसे के स्तर पर बना हुआ है। चौबीस कैरेट के दस ग्राम सोने की कीमत की बात करें तो इकसठ हजार दो सौ अड़तीस रुपए पहुंच गई है। वहीं बाईस कैरेट प्योरिटी वाला दस ग्राम सोना छप्पन हजार चौरानवे रुपए का हो गया है, जबकि नौ सौ निन्यानवे शुद्धता वाली चांदी की कीमत इकहत्तर हजार आठ सौ पांच रुपए प्रति किलो पहुंच गई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे।